जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल SG STUDY पे। दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, सीआरपीएफ की तरफ से फिर से एक न्यू वैकेंसी जारी कर दिया गया है जिसका नोटिफिकेशन आउट हो गया है। ये भर्ती दोस्तों आप लोग देख सकते हो, ये है recruitment of the post of group B and C non ministerial non gazetted commissioned signal staff CRPF sub inspector, यानी कि सीआरपीएफ में एसआई एंड एएसआई का भर्ती यहाँ पर दोस्तों निकाल दिया गया, इसका नोटिफिकेशन रिलीज हो गया है। और इसके बारे में आप लोगों को सब कुछ डिटेल में बताऊंगा दोस्तों। इसका फॉर्म कब से फिलअप होगा, लास्ट डेट क्या रहने वाला है, कौन से बंदे इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे, एजुकेशन क्या है, एज क्या रखा गया है, इसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, सिलेबस क्या है, सब कुछ बताऊंगा। बस वीडियो को एक बार फटाफट से अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, ठीक है। और आते हैं अपने टॉपिक पर। और सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इसमें कि इसका जो फॉर्म फिलअप होगा वो कब से फिलअप होगा, तो एक मई से फॉर्म फिलअप होगा और इसका जो लास्ट डेट रखा गया है मेरे भाई वो रखा गया है इक्कीस मई। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मतलब कि कोशिश कीजिएगा कि शुरुआती दौर में ही फॉर्म को फिलअप कर लेना, क्योंकि बाद में जाकर सर्वर काम नहीं करता है तो फॉर्म फिलअप होने में दिक्कत होता है। दूसरा बात करते हैं, इसका जो एग्जाम होगा वो होगा कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, यानी कि ऑनलाइन आप लोग का एग्जाम होगा। और उसका जो एडमिट कार्ड होगा वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर आएगा जून में आएगा, तेरह छः दो हज़ार तेईस से आप लोग का एडमिट कार्ड आना शुरू हो जाएगा मेरे भाई। बात करते हैं यहाँ पर मेरे भाई कि आप लोग का कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम कब होगा, तो मेरे भाई जून में ही आप लोग का एग्जाम भी होगा। तो ज़्यादा टाइम आपके पास है नहीं मेरे भाई, देखा जाए तो एक से दो महीने का टाइम आप लोग के पास अभी से बच रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे तो तैयारी आप लोग को शुरू कर देना चाहिए इसी डेट को मान के। ये एक टेंटेटिव डेट बताया, लेकिन यही डेट होगा मेरे भाई, एकदम ध्यान रखिएगा, क्योंकि सीआरपीएफ एकदम टाइम पे सारा चीज़ अभी ले रही है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग समझिएगा, चौबीस से लेकर और पच्चीस तारीख तक आप लोग का एग्जाम होने वाला है, ठीक है। अब नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद अब लोग बात करते हैं, देखो इसका फॉर्म जो फिलअप होगा वो ऑनलाइन फॉर्म फिलअप होगा। अब बात करते हैं थोड़ा पोस्ट को लेकर, कितने पोस्ट है और सैलरी कितनी है, ठीक है। देखो सबसे पहले तो एसआई की रेडियो ऑपरेटर की पोस्ट है, जिसमें कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पर सैलरी आप लोग को दिख जाएगा। ये ग्रुप बी के तहत आएगा, लेवल पे सिक्स के तहत आप लोग को पैंतीस हज़ार चार सौ से स्टार्टिंग हुआ, एक लाख बारह हज़ार चार सौ चार सौ तक आप लोग का सैलरीज आएगा, ठीक है। वैसे करके सारे यहाँ पर आप लोगों को पोस्ट दिख रहे हो, क्रिप्टो के लिए सेम वही सैलरी है, ठीक है। वैसे करके यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सब इंस्पेक्टर टेक्नीशियन टेक्नीशियन का टेक्निकल का जो वही सैलरी है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एएसआई में बात करते हैं तो उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर बिरानवे हज़ार तीन सौ तक सैलरीज आएगी मेरे भाई, लेवल फाइव के तहत इसका सैलरी मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ हो चुका है क्लियर आप लोगों का सैलरी के रिगार्डिंग। अब नीचे आते हैं वैकेंसी के बारे में बात करते हैं, टोटल वैकेंसी कितना है। देखो टोटल वैकेंसी दो सौ बारह है, दो सौ बारह में अलग अलग मतलब कि बांटा गया है, जैसे सब इंस्पेक्टर आरओ का वैकेंसी यहाँ पर टोटल उन्नीस वैकेंसी निकाली गई, जिसमें आठ है जनरल का, ईडब्ल्यूएस का दो है, ओबीसी का पाँच है, एससी का तीन है, एसटी का एक है। वैसे करके सारे कैटेगरीज का आप लोग देख सकते हो। सब इंस्पेक्टर का यहाँ पर देख सकते हो उनसठ वैकेंसी यहाँ पर सबसे ज़्यादा, ईडब्ल्यूएस के लिए पंद्रह है, उनचालीस यहाँ पर ओबीसी के लिए बारह, बाईस यहाँ पर है, एससी के लिए, एसटी के लिए ग्यारह, टोटल एक सौ छियालीस। तो सबसे ज़्यादा है जो ना वो है एएसआई में टेक्निक टेक्निकल का जो भर्ती है वो सबसे ज़्यादा यहाँ पर निकालेगा, ठीक है। तो ये तो हो गया वैकेंसी को लेकर। अब थोड़ा नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद आप लोग को यहाँ पर हम बताते हैं मेरे भाई एज को लेकर कि एज क्या रखा गया है। देखो एज यहाँ पर आप लोग को शो हो रहा होगा मेरे भाई, एज यहाँ पर रखा गया है, देख सकते हो, जैसे कि यहाँ पर आप लोगों को शो होगा, ये देखो बाईस पाँच उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर और आप लोग का इक्कीस पाँच दो हज़ार दो तक अगर इसके बीच में आप लोग का डेट ऑफ बर्थ है तो ईजिली इस फॉर्म को फिलअप कर पाओगे, ठीक है। उसके बाद ऊपर में देखोगे तो एक दिया गया क्या है, देखो सब इंस्पेक्टर रेडियो ऑपरेटर और क्रिप्टो टेक्निकल में जो रखा गया है, देखो बिलो थर्टी ईयर, थर्टी ईयर्स आप लोग का ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और जो भी फॉर्म का क्लोजिंग डेट है वो इक्कीस पाँच दो हज़ार तेईस, ठीक है, उस तक आप लोग का क्या होना चाहिए, थर्टी ईयर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है, वो चीज़ आप लोग को बताया गया, ठीक है। वही बात करते हैं यहाँ पर सब इंस्पेक्टर का, ठीक है, सब इंस्पेक्टर एएसआई का, ठीक है। तो यहाँ पर इसके लिए जो रखा गया अठारह से पच्चीस वर्ष एज रखा गया है और इसका जो रखा गया है किससे कितने बीच में, बाईस पाँच उन्नीस सौ अंठानवे से लेकर इक्कीस पाँच दो हज़ार पाँच के बीच में अगर आप लोग का डेट ऑफ बर्थ है तो एसआई का अप्लाई कर सकते हैं। और बाईस पाँच उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर इक्कीस पाँच दो हज़ार दो के बीच में अगर आप लोग का डेट ऑफ बर्थ है तो आप लोग एसआई के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोनों के लिए डेट ऑफ बर्थ आप लोग का क्लियर हो गया होगा। बाकी कुछ भी डाउट है आप कमेंट में पूछ सकते हो। बाकी एज रिलैक्सेशन भी आप लोग को देखने को मिलेगा, अगर एस सी एस टी से हो तो पाँच वर्ष का, ओबीसी से हो तो तीन वर्ष का आप लोग का एज रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा मेरे भाई, ठीक है। अब आते हैं हम लोग थोड़ा नीचे मेरे भाई, नीचे आने के बाद आप लोग को और भी जो इंपॉर्टेंट डिटेल है वो आप लोग को यहाँ पर शेयर करते हैं। सबसे पहले आप देखते हैं यहाँ पर मेरे भाई कि आ, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, देखो एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है, क्योंकि एजुकेशन क्वालिफिकेशन सबसे ज़्यादा महत्व रखता है। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है, तो सबसे पहले देखो सब इंस्पेक्टर के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो मेरा भाई रखा गया है वो आप लोग देख सकते हो। ये रखा गया है मेरा भाई आ, मतलब कि बैचलर डिग्री, यानी कि आप लोग का पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, ठीक है। और क्या होना चाहिए उसमें भी मैथ फिजिक्स या कंप्यूटर साइंस आप लोग के पास होना चाहिए। मैथ फिजिक्स नहीं तो कंप्यूटर साइंस से किए हो तो आप इसके लिए जा सकते हो, किसके रेडियो ऑपरेटर के लिए। सब इंस्पेक्टर के लिए रखा गया मेरे भाई बैचलर डिग्री आपके पास होना चाहिए और मैथ फिजिक्स है तो आप लोग सब इंस्पेक्टर क्रिप्टो के लिए जा सकते हो। यानी कि ग्रेजुएशन आपके होना ज़रूरी है, वो भी साइंस स्ट्रीम से, ठीक है। इस बात को याद रखिए, मैथ फिजिक्स आपके होने चाहिए उसमें, ठीक है। अब देखो कि सब इंस्पेक्टर टेक्निकल में क्या है कि बीई या बीटेक आपने किया है, ठीक है, या इलेक्ट्रॉनिक में या टेलीकॉम टेलीकम्युनिकेशन या कंप्यूटर साइंस में, तो आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर qualified associate member of institute of engineering और institute of electronics and telecommunication engineer आप हैं तो इसके लिए क्या सोच सकते हैं, आप लोग जा सकते हो मेरे भाई, ठीक है। अब आते हैं हम थोड़ा नीचे हैं और नीचे आने के बाद यहाँ पर बात करते हैं मेरे भाई, यहाँ पर सारा आप लोग देख सकते हो। इसमें देख लो कि यहाँ पर क्या है, सब इंस्पेक्टर सिविल में सिर्फ मेल के लिए है पोस्ट और इसमें आप लोग का सिविल इंजीनियरिंग आप लोग का होना चाहिए और क्या सिविल इंजीनियरिंग डिप्लोमा होना चाहिए और इसमें बस बारहवीं पास है, बारहवीं पास और अगर अगर आपके पास सिविल इंजीनियर तो सब इंस्पेक्टर जो सिविल का पोस्ट है उसके लिए आप लोग जा सकते हो, ठीक है। अब असिस्टेंट यहाँ पर सब इंस्पेक्टर का जो यहाँ पर है, इसमें बस दसवां पास आपको होना ज़रूरी है। किसी बोर्ड से आप दसवीं पास हो और थ्री इयर्स का आप लोग के पास डिप्लोमा होना चाहिए रेडियो इंजीनियरिंग में या इलेक्ट्रॉनिक्स में या कंप्यूटर्स में, ठीक है। थ्री ईयर का आपको डिप्लोमा है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, या वो नहीं है तो बीएससी डिग्री होना चाहिए आप लोग का फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स में, ठीक है, ये आप लोग का होना चाहिए, तब जाके आप लोग कर पाओगे। यहाँ पर देख लो कि ड्रॉटमैन में है क्या मेरे भाई कि आप लोग के पास यहाँ पर देख लो pass in matric with English, general science और मैथमेटिक्स, यानी कि आप लोग के पास मैट्रिक इसमें पास हो, ठीक है, और विथ थ्री ईयर डिप्लोमा आप लोग का होना चाहिए ड्रॉटमैन कोर्स में सिविल मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, तब जाके अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। तो ये हो गया मेरा भाई एजुकेशन क्वालिफिकेशन की हमने बात कर लिया। अब देखो कि यहाँ पर फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है। फॉर्म आप लोग ऑनलाइन अप्लाई कर पाओगे कहाँ पे मेरे भाई, तो ऑफिशियल वेबसाइट CRPF के वहाँ जाके देखो। और जब ऑनलाइन एग्ज़ाम के लिए सेंटर चूज करोगे तो यहाँ पर बहुत सारे सेंटर होगा और आपके स्टेट में एग्ज़ाम होगा, और आपके स्टेट में कौन से जगह पे देख लो सेंटर कहाँ जाएगा, यहाँ पर आप लोग सारे स्टेट के मतलब कि जगह का सेंटर का नाम यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। ये देखो आपके महाराष्ट्र से हो तो इन सभी जगह पे, उत्तराखंड से हो तो इन सभी जगह पे आपका सेंटर जाएगा एग्जाम का, इन सभी जगह पे जाएगा, अरुणाचल से तो इन सभी जगह पे जाएगा। वैसे करके सारे स्टेट का यहाँ पर दिया गया है कि कौन से स्टेट का मतलब कि सेंटर कहाँ जाएगा, वेस्ट बंगाल से तो इन सभी जगह पर जाएगा। तो ये हो गया आप लोग का एग्जाम सेंटर के बारे में बताया गया है। अब नीचे आते थोड़ा सिलेबस के बारे में बात करते हैं कि सिलेबस क्या होगा। सिलेबस देखो कि एसआई के लिए रेडियो ऑपरेटर में जो है उसके लिए यहाँ पर देखो कि जनरल रीजनिंग होना होना चाहिए, ठीक है, और यहाँ पर जनरल नॉलेज होगा, और उसके बाद यहाँ पर जनरल इंग्लिश जिसमें ग्रामर होगा। टोटल यहाँ पर देख लो पचास क्वेश्चन होंगे और यहाँ पर सौ नंबर के होंगे, यानी कि दो दो नंबर के क्वेश्चन होंगे, तो वो चीज़ यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। वैसे यहाँ पर देख लो कि रेडियो ऑपरेटर में यहाँ पर एक और है जिसमें कि आप लोग देख सकते हो फिजिक्स है, मैथमेटिक्स है, इन सभी में तीस तीस नंबर के होंगे। यहाँ पर पेपर आप लोग देख सकते हो। तो यही आप लोग का क्या होगा मेरे भाई, सिलेबस हो जाएगा। आप लोग सारे कैटेगरीज वाइज देख सकते हो। बाकी ये सिलेबस को देखना चाहते हो तो इसे हम टेलीग्राम चैनल पे भी डाल देंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ, यहाँ सर्च कर लीजिए टेलीग्राम पे जाके SG STUDY ज्वाइन हो जाइए। हर अपडेट, नोटिफिकेशन, स्टडी मटेरियल सब कुछ आप लोग को देखने को मिल जाता है हमारे टेलीग्राम चैनल पर। अब आते हैं थोड़ा नीचे आते हैं, ये तो हो गया आप लोग का सिलेबस मेरे भाई। अब देखो सारे चीज़ का यहाँ पर आप लोगों का सिलेबस देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो बताऊंगा थोड़ा, वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी। अब थोड़ा नीचे आते हैं और फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में बात करते हैं। देखो और ये भी देख सकते हो कि कौन से मतलब कि जनरल इंटेलिजेंस में कौन कौन से टॉपिक को कवर करना है, ये देख लो, देख लो सारे यहाँ पर वीडियो को पॉज करके भी आप लोग देख सकते हो क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर बात करते हैं यहाँ पर फिजिकल स्टैंडर्ड में, फिजिकल स्टैंडर्ड में आप लोग देख सकते हो सबसे पहले हाइट की बात करते हैं, हाइट कितना रखा गया है। देखो जनरल एससी एंड ओबीसी वालों के लिए एक सौ सत्तर रखा गया मेल कैंडिडेट के लिए, फीमेल कैंडिडेट के लिए एक सौ सत्तावन रखा गया है। वैसी ही बात करते हैं यहाँ पर जनरल ओबीसी वालों के लिए चेस्ट जो रखा गया है अस्सी सेंटीमीटर मिनिमम और पाँच सेंटीमीटर आप लोग को फुलाना है। फीमेल के लिए कोई चेस्ट की ज़रूरत नहीं है, आप लोग को पता होगा। अब आते हैं थोड़ा नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हो जो कैंडिडेट जो है हिल एरिया से बिलोंग करते हैं, ठीक है, तो उनके लिए एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर हाइट रखा गया है, ठीक है।
और गर्ल्स लोग के लिए एक सौ चौवन सेंटीमीटर हाइट रखा गया है। बाकी आप लोग देख सकते हो कि ये हिमाचल प्रदेश हो गया, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा, मेघालय, यानी कि सेवन सिस्टर जो भी है ना, नॉर्थ ईस्ट वाले स्टेट या डोगराज, गोरखा, जिन सभी से बिलोंग करते हो तो आपको एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट और गर्ल्स लोग के लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर हाइट रखा गया है, ठीक है। वही चेस्ट में भी आप लोगों को छूट देखने को मिलेगा, सतहत्तर से बिरासी देखने को मिल जाएगा और हिल एरियाज वालों को यहाँ पर अस्सी से पचासी सेंटीमीटर के बीच में रखा गया है। अब नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद आप लोग को देखने को मिलेगा रनिंग के बारे में मेरे भाई। रनिंग होगा इसमें 1.6 किलोमीटर की रनिंग साढ़े छः मिनट में, 100 मीटर की रेस आप लोग को 16 सेकंड में क्लियर करने हैं। उसके बाद फीमेल लोग के लिए 800 मीटर का रेस 4 मिनट में कंप्लीट करने हैं और यहाँ पर 100 मीटर की रेस करनी है 18 सेकंड में इनको कंप्लीट करने हैं। लॉन्ग जंप होगा 3.6 मीटर का लॉन्ग जंप, 3 चांस आप लोग को मिलेंगे। गर्ल्स लोग का 9 फीट का होगा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर हाई जंप्स होगा 1.2 मीटर का होगा, इन 3 चांस में होगा और यहाँ पर 3 फीट यहाँ पर 3 चांस में होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो शॉर्ट पुटअप जो 16 केजी का होगा, ठीक है, जो गोला फेंक होता है वो 4.5 मीटर थ्री, थ्री चांस में ये करना है आप लोग को। शॉर्ट पुट जो भी होता है क्या पता नहीं, तो आप लोग देख लेना, ठीक है। ये चीज़ होगा, ठीक है, इतना चीज़ फिजिकल में होने वाला है आप लोग का। अब देखो कि यहाँ पर जो भी है ये फिजिकल एफिशिएंसी सिविल वालों के लिए देखो कि do not carry any marks but qualifying nature, मतलब इनको क्वालिफाइंग करना है, ठीक है। और देखो रेस में 1.6 किलोमीटर की रनिंग 9 मिनट में इनको क्वालिफाई करके देना है सिविल वालों के लिए। अब ये हो गया आप लोग का मेरे भाई फिजिकल के बारे में सब कुछ आप लोग को बता दिया हूँ। देखो ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना है, ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने के लिए आ, मतलब कि आ, मतलब कि आप लोग क्या कर सकते हो, 1 मई से शुरू कर सकते हो। देखो डॉक्यूमेंट उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या क्या होगा ये सब चीज़ आप लोग को बताया गया है, ठीक है। अब नीचे आते थोड़ा, नीचे आने के बाद आप लोग को यहाँ पर आई जूइज के बारे में बताया गया, मेडिकल वेडिकल में टैटू लगेगा या नहीं लगेगा वो सब चीज़, तो ये चीज़ आप लोग देख लेना। बाकी आ, सब कुछ मैंने बता ही दिया है, अब कुछ नहीं बचा है, ठीक है। तो सबसे पहले सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में बात कर लेते हैं कि सिलेक्शन प्रोसीजर कैसे होगा। नोटिफिकेशन खत्म हो गया, इकतालीस पेज में नोटिफिकेशन था। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करते हैं तो सिलेक्शन प्रोसीजर में सबसे पहले आप लोग का कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा। जो भी candidate computer based exam pass कर लेते हैं उनको पीएफटी के लिए बुलाया जाएगा, जो कि आप लोग अभी रनिंग बताया वो रनिंग क्लियर करना होगा, पीएसटी क्लियर होगा। उसके बाद आप लोग का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद इसमें मेडिकल भी है, मेडिकल क्लियर करना पड़ेगा। मेडिकल जिसमें रेफर दिया तो रीमेडिकल होगा, रीमेडिकल के बाद आप लोग का फाइनल मेरिट लगेगा, फाइनल मेरिट में जिनका नाम आ गया उनका सिलेक्शन हो जाएगा। तो इस तरह सिलेक्शन प्रोसीजर है। मैंने इस वैकेंसी के बारे में सब कुछ आप लोगों को डिटेल में बता दिया, कुछ भी नहीं छोड़ा है। अगर अभी भी कोई डाउट है आप कमेंट सेक्शन खाली है, पूछ सकते हो बेझिझक, आप लोग को रिप्लाई जरूर दूंगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और ऐसे ही डिफेंस रिगार्डिंग जॉब अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हो। बाकी मिलते हैं हम दोस्तों एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।